तो हाय फ्रेंड्स, मैं बप्पी और मेरी Love Gardening चैनल फ्रेंड्स फिर सब लोग का वेलकम है। तो आज फ्रेंड्स आप लोग के लिए लाए हमने hibiscus का पौधा लाए हैं, ये देख सकते हैं। ये हमने ट्रांसप्लांट किए हुए हमारा कम से कम महीने भर का हो गया है और इसमें अभी हमारा क्या प्रॉब्लम आ रहा है वो आपको बताएंगे कि किस तरीके से मेरा प्रॉब्लम आ रहा है और इसका प्रॉब्लम क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तभी फ्रेंड्स इसका जब हमने आपका क्या बोले थे, इसका प्लांट को हमने ट्रांसप्लांट किए थे, तो प्लांट को ट्रांसप्लांट करने के बाद हमें क्या हुआ था कि एक बार हमें ये प्लांट स्ट्रेस में आता है, जब भी ट्रांसप्लांट करें तो आपको और एक प्लांट दिखाएंगे आपको हम कि देख सकते हैं आपका और एक प्लांट है मेरा, उसको दिखाएंगे अभी आपको। तो वो स्ट्रेस में है अभी, और स्ट्रेस में है तो उसका लिप्स का क्वालिटी भी बोलेगा कि हाँ स्ट्रेस में है प्लांट, तो आपको दिखा देंगे अभी हम वीडियो में। तो इसका अभी क्या है प्रॉब्लम कि एक बार जब आपका प्लांट ट्रांसप्लांट, नया प्लांट ट्रांसप्लांट करते हैं कोई सा भी, तो उसका आप येलो लिप्स देखने को मिलेगा और येलो लिप्स देख के आपको बहुत ज़्यादा ये येलो लिप्स देखने को मिलेगा। तो अभी क्या हो रहा है फ्रेंड्स, अभी फिर से हमारा येलो लिप्स देखने को मिल रहा है। तो येलो लिप्स अभी क्यों देखने को मिल रहा है वो आज आपको बताएंगे कि प्लांट सही होने के बावजूद बाद में एक बार येलो लिप्स देखे, पहली बार एक बार ट्रांसप्लांट किए उस बावजूद उस टाइम भी येलो लिप्स दिखा था, अभी भी येलो लिप्स दिख रहा है, यानी प्लांट अभी तो मेरा कुछ प्रॉब्लम है प्लांट में। तो इसका क्या प्रॉब्लम है वो भी आज बताएंगे आपको, इसका क्या प्रॉब्लम है। इसका एक ही प्रॉब्लम है फ्रेंड्स इसका अभी इसको सबसे पहले जब भी हमें प्लांट में ये प्रॉब्लम आए तो आपको देखना है कि मेरा पॉट में क्या है, वाटर लॉगिंग तो नहीं हो रहा है, मेरा पॉट का ड्रेनेज सिस्टम तो सही नहीं है, ये हमें चेक करना है सबसे पहले। उसके बाद हम दूसरा प्रिकॉशन लेंगे। तो हम जब हम इसका पॉट देखेंगे कि पॉट सही है मेरा और पॉट में पानी ठहराव भी नहीं हो रहा, मेरा पॉट में पानी ठहराव नहीं हो रहा, देख सकता हूँ। लेकिन क्या हो रहा है अभी बारिश के टाइम की वजह से ऐसा हो रहा है प्रॉब्लम कि बारिश हो रहा है, उसके बाद आपका धूप मतलब निकल नहीं रहा, उतना तेज़ धूप नहीं है, जिसकी वजह से हमारा क्या होता है मिट्टी, पौधे का जो मिट्टी है वो सूख नहीं रहा है। तो इसकी वजह से हमारा क्या होगा, थोड़ा बहुत पीले लिप्स देखने को मिलेगा। अभी देख सकते हैं हमें भी देखने को मिल रहा है ऐसा। तो पीला लिप्स ऐसा ऐसा आना जायज़ है अभी बारिश के टाइम में। तो अभी आपको क्या करना है, जब ऐसा पीला लिप्स दिखे तो आपको एक ही काम करना है कि हमें प्रिकॉशन लेना है कि पौधा को बचाना है, पौधा को इस हाल में नहीं रहने देना है कि ताकि हमारा अभी बारिश है तो हम पौधे को छोड़ दे कि बारिश के हालत में उसका प्लांट हमारा धीरे धीरे लिप्स मतलब छोड़ दे और प्लांट मेरा ख़त्म हो जाए। तो प्लांट को हमें क्या करना है, अभी जब हमें ये प्रॉब्लम आए तब हमें क्या करना है, इसका रूट सिस्टम को हमें देखना है कि रूट सिस्टम इसका हमारा सही रखना है, हमें खुद पे खुद पे ध्यान देना, हमें हमें पानी पे ध्यान देना नहीं, नहीं देना है कि हमारा प्लांट क्या है अभी बारिश हो रहा है तो वो सूख नहीं रहा है तो कुछ नहीं करना हमें, ऐसा नहीं छोड़ना, प्लांट को हमें छोड़ना नहीं है। तो प्लांट को हमें क्या करना है, हमें फंगिस फंगस की अप्लाई करना है, फंगिसाइड का ट्रीटमेंट करना है, हमें इससे फंगल ट्रीटमेंट करना है, क्योंकि जब भी प्रॉब्लम आता है हमारा तो रूट सिस्टम में प्रॉब्लम आएगा, तो रूट सिस्टम के बाद में आपको लीव्स में रिजल्ट देखने को मिलेगा।
तो रूट सिस्टम को सही रखना है हमें। तो रूट सिस्टम को सही रखने के लिए हम इसका रूट की ट्रीटमेंट करेंगे। रूट की ट्रीटमेंट हम क्या करना है कि इसका हमें फंगल ट्रीटमेंट करेंगे। तो फंगल जब होगा, आपका फंगिसाइड जब होगा, फंगिसाइड का अप्लाई करेंगे हम। तो फंगिसाइड का कौन सा अप्लाई करना है और किस तरीके से किस मात्रा में अप्लाई करें और किस इंटरवल में हम इसको यूज करेंगे। तो फंगिसाइड हमें दो ग्राम आप रेडोमिल गोल्ड ले सकते हैं या तो सैप फंगिसाइड ले सकते हैं, वो दोनों में से आप मतलब ले सकते हैं। और ले के आपको क्या करना है, दो ग्राम आपको आपको लेना है और स्प्रे करना है। स्प्रे के साथ साथ और एक चीज़ आपको बोलेंगे कि स्प्रे के साथ आपको इसका मिट्टी में भी देना है हमें, इसको मिट्टी में भी देना, क्योंकि मिट्टी में भी हमें फंगस एक्टिव हो गया है तो उसको हमें डीएक्टिव करना है। तो अगर फंगस मिट्टी वाला हमें जो जड़ में इसका रूट में हम अगर डीएक्टिव नहीं करते हैं तो हमारा क्या होगा, फिर से हमारा लीफ झाड़ने लगेगा और झाड़ के प्लांट ख़त्म हो जाएगा। तो और एक चीज़, उसके बाद जब हमारा प्लांट सही हो गया उसके बाद हमें क्या करना है, जो रूट हमारा डैमेज हो चुका है उस डैमेज रूट को हमें सही करने के लिए हमें और भी हमें फर्टिलाइज़र चाहिए, क्योंकि हमारा प्लांट उस टाइम अनहेल्दी था, है बीमार था, तो बीमार को हमने सही करेंगे। सही करने के बाद हमें क्या करना है, इसको कौन सा फीडिंग दे, इसको खाने का भी तो ज़रूरत पड़ेगा ना। तो इसको फीडिंग के लिए हमें क्या करेंगे कि उसके बाद आप हमें दूसरा कुछ फीडिंग नहीं देना है, हमें या तो उसके फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र का हमें अप्लाई करेंगे, चाहे आप जैविक भी दे सकते हैं, लेकिन जैविक हम बारिश के टाइम मना करेंगे आप लोगों को कि जैविक फर्टिलाइज़र ना दें। तो जैविक फर्टिलाइज़र अगर नहीं दे तो कौन सा फर्टिलाइज़र दे, वो भी बात होता है। तो उसके लिए हम डीएपी है, आपका एकदम सस्ता है, सस्ता सा दवाई बोल रहे हैं, सस्ता सा फीडिंग बोल रहे हैं कि डीएपी ले सकते हैं। दो से पॉट के हिसाब से आप देख लीजिए कि मेरा पॉट की कितना इंच का पॉट है, उस हिसाब से आपको ग्रेनुअल्स लेना है और रिंकल कर देना है साइड में। उसमें देखिएगा आपका रूट जो पहले जो डैमेज हो चुका था रूट, वो रूट का फिर से गठन बनने लगेगा और रूट स्ट्रक्चर इसका अच्छा हो जाएगा। तो रूट स्ट्रक्चर उसका देखिए लीव्स कर्ल हो रहा है, रूट स्ट्रक्चर उसका जब अच्छा रहेगा तो प्लांट आपका अच्छे से अच्छा ग्रोथ करने लगेगा। उसके बाद अगर आपका डीएपी नहीं है, आपके पास बारह इकसठ जीरो है, तो उसको भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उसमें भी मेरा नाइट्रोजन लेवल और फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र हो गया, उसको भी दे सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, और एक चीज़, हफ्ते में एक बार आपको माइक्रोन्यूट्रेंट कोई देना है, या तो फिजियर कुछ दे सकते हैं, या तो आपको सबसे अच्छा आप तो बताएँगे कि एप्सम सल्ट का यूज कीजिए, जो मैग्नीशियम सल्फेट है, क्योंकि वो लीव्स को बहुत अच्छा बनाता है, लीव्स को पूरा लाइटिंग देगा आपके लीव्स, और प्लांट आपका बहुत अच्छे से ग्रोथ करने लगेगा। क्योंकि उसमें फीडिंग जो आपका इसका क्या बोलते हैं, फीडिंग बोलते हैं, तो फीडिंग को इसको जब मतलब इसको लेने की मतलब क्षमता और ज़्यादा बढ़ जाता है, जो एप्सम सल्ट के उसके साथ में अगर देंगे, कोई सा भी एनपीके के साथ आप दो ग्राम एप्सम सल्ट भी ले सकते हैं। एप्सम सल्ट लेके इसका आप स्प्रे कीजिए, देखिएगा आपको प्लांट आपका लस ग्रीन दिखेगा और प्लांट इतने अच्छा आपको देखने को लगेगा, उसके साथ फ्लावर खिलेगा तो और अच्छा लगेगा।
उसके बाद फ्रेंड्स और एक फर्टिलाइज़र है जो आपको बताएंगे हम, जब हमारा रूट सिस्टम मजबूत हो जाएगा तो हम बारह इकसठ जीरो को हम छोड़ देंगे अप्लाई करना। उसके बाद हम देंगे आपका या तो बैलेंस एन के दे सकते हैं या उन्नीस उन्नीस उन्नीस, या तो आप इसमें पोटेशियम रिच फर्टिलाइज़र कोई सा भी दे सकते हैं। क्या मतलब आपको नाइट्रोजन और फास्फोरस को छोड़ के आपको मतलब या तो पोटेशियम ले सकते हैं या तो आपको नाइट्रोजन और पोटेशियम ले सकते हैं। जो तेरह जीरो पैंतालीस नाम का एक फर्टिलाइज़र आता है उसके साथ आपका वो अगर पूरा फ्लावर की क्वालिटी के लिए चाहिए तो आपको जीरो जीरो पचास दे सकते हैं ये दोनों, क्योंकि आपका फास्फोरस भी नहीं रहेगा, नाइट्रोजन भी रहेगा, ओनली फ्लावर पे वो ध्यान देगा। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching friends, video इतनी दूर। Happy gardening.